ये देखें जी, मैं आपको डिटेल दिखा दूँ ये। वो जोड़े जो कि हमारे ब्रांड की नई अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो बस अभी बन रही है चाय। मौसम आज बहुत ठंडा है, एवं मेरा दिल कर रहा था कि मैं पंखा भी बंद कर दूँ, इतना अच्छा मौसम है। मैं आपको थोड़ा सा दिखाती हूँ, ये देखें ठंडक ही ठंडक है, बड़ा अच्छा मौसम है। इसको तो मौका चाहिए बाहर जाने का। तेराओ शुक्र है मौसम अच्छा हुआ, वो गर्मी की शिद्दत बिल्कुल ख़त्म हो गई है, बहुत ही अच्छा मौसम हो गया है। तो मैं ज़रा आपको चाय दिखा दूँ। इस मौसम में ना चाय बड़ी अच्छी लगती है, सर्दियों में चाय का ना एक अलग ही मज़ा होता है। यहाँ बन रही है जी चाय, अभी हम पियेंगे चाय। और आज एक बहुत अच्छी ज़बरदस्ती रेसिपी है, वो मैं बनाऊंगी Brunch में समझने बनाऊंगी आज, क्योंकि छुट्टी है, बेटी के असेसमेंट्स ख़त्म हुई हैं, तो उसने कहा मम्मा मैं करूँगी छुट्टी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब? सबसे पहले तो आपका भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरी दावत वाली वीडियो को इतना पसंद किया, इतना पसंद किया। Thank you thank you thank you so much. अच्छा, आज मैं बनाने लगी हूँ जी चने, और रात को ही भिगो कर रख लिए थे, तो चने बनाएंगे, साथ में दाल वाली पूरियाँ बनाएंगे, फ्राई करेंगे मज़ेदार सी। तो चने बनाते हैं। सबसे आटा जो है ना वो मैं मैदा जो है रखती हूँ फ्रिज के अंदर, तो ये ना ख़राब नहीं होता।
चने मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए हैं और यहाँ पे मैं आटा गूंद रही हूँ पूरियाँ बनाने के लिए। मैंने दो कप जितना मैदा लिया है, एक कप जितना मैंने चिक्की वाला आटा लिया है। उसमें थोड़ा सा सॉल्ट, थोड़ा सा ऑयल मैंने डाला है, दो से तीन टेबल स्पून। थोड़ा सा ज़ीरा डाला है और बिल्कुल ड्राई इसको अच्छी तरह से मसल मसल के इसको सारा कुछ मिक्स करना है। फिर मैं हल्का हल्का पानी डाल के इसको अच्छी तरह से गूंदती जाऊंगी। अगर आपका आटा अच्छा होता है तो आपकी पूरी बहुत अच्छी बनती है। अगर आटा बहुत ज़्यादा सख्त हो या बहुत ज़्यादा नरम हो तो फिर पूरी अच्छी नहीं बनती। इसलिए बिल्कुल दरमियान का हिसाब रख के आपने आटे को गूंद लेना है, यानी कि ना ज़्यादा सख्त हो और ना ज़्यादा नरम हो। थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ दूँगी और फिर मैं बाद में भी एक दो मुक्कियाँ इसको लगाऊँगी। यहाँ पे क्योंकि मैं दाल भरी पूरियाँ बना रही हूँ तो मैंने थोड़ी सी दाल ली, उसको मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया। उसको मैंने पतीली में डाला और एक गिलास जितना पानी डालूँगी, उसमें नमक, मिर्च, हल्दी डालूँगी और उसको बॉईल करने के लिए मैं छोड़ दूँगी। और यहाँ पे जी हो रहा है टाइम ज़ोहर की नमाज़ का, तो मैं यहाँ पे नमाज़ पढ़ लूँगी। और दूसरा खाना मैं मतलब नाश्ता और लंच मिक्स ही बना रही हूँ, इसलिए ज़रा दोपहर मुझे हो गई थी खाना बनाते बनाते। यहाँ पर जी चने रेडी कर लेते हैं, तो मैंने पैन लिया, उसमें मैंने ऑयल डाला और साथ ही मैंने थोड़ा सा ज़ीरा, तेज़ पात के छोटे छोटे पत्ते मैं काट के रखती हूँ तो वो डाल दिए। एक मैंने प्याज अच्छी तरह बारीक से चॉप कर लिया था, वो मैंने डाला, इसको अच्छी तरह गोल्डन होने तक मैं पकाऊँगी। फिर इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट चला जाएगा, इसको भी मैं हल्का सा भूनूंगी। और फिर इसमें एक बड़ी साइज़ का टमाटर चॉप करके वो भी मैंने ऐड कर दिया था, बल्कि बड़ा टमाटर भी नहीं है, बिल्कुल छोटा सा टमाटर है, ठीक है। तो बस इसको अच्छी तरह से मैं भूनती जाऊंगी। फिर इसमें आती है जी मसालों की बारी, तो इसमें सॉल्ट चला जाएगा, बिल्कुल एक समझने की टीस्पून जितना, लाल मिर्चें पिसी हुई, हल्दी और धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, काली मिर्चें, कुटी मिर्चें, तो ये सारे के सारे मसाले इसमें चले जाएंगे। इसकी होगी भुनाई। और अब क्योंकि चने में थोड़ी सी कसर थी तो मैं यहाँ पे चूल्हा अभी बंद कर दूँगी, इसको रख दूँगी। जब चने रेडी होंगे तो फिर चने इसमें ऐड करूँगी। दाल क्योंकि रेडी हो चुकी थी तो मैंने प्लेट में उसको फैला लिया, फिर उसमें मज़ीद मसाले जाएंगे क्योंकि बिल्कुल फीकी थी। मैंने मज़ीद उसमें नमक, मिर्च, हल्दी और ऐड कर दी थी, उसको मिक्स करके मैं रख दूँगी। यहाँ पे आप देख रहे थे आलू और दही, इनको मैं ब्लेंड कर लूँगी अच्छी तरह से, इसका एक मिक्सचर बन जाएगा जो कि चनों में जाएगा, ठीक है। अब ये सारे के सारे चने मैंने इसमें डाल दिए, क्योंकि चने बस इतने थे भी नहीं, मैंने कहा चलो सारे बना लेती हूँ। और बस साथ साथ में क्योंकि चीज़ें भी समेट रही होती हैं तो बस किचन के काम तो लगे ही रहते हैं, लगे ही रहते हैं, ख़त्म ही नहीं होते हैं। जितनी देर में आप किचन में खड़े रहते हैं कोई ना कोई काम आपका निकला ही रहता है। बेहतर है कि बस आप जल्दी जल्दी से काम करें और किचन से निकल आएँ, यही आपके हक़ में बेहतर है, वरना फिर आप <laughs> कामों में ही लगे रहेंगे।
तो बस चने क्योंकि बॉयल हो गए थे तो मैंने इंस्टेंट पॉट का जो पतीला है वो भी फ़ौरन से वॉश करके रख दिया था। यहाँ पे आलू और दही मैंने अभी बताया था कि मैं उसको ब्लेंड कर रही हूँ। ये चने की थिकनेस के लिए इससे बहुत अच्छी creamy से बनते हैं। चाहे तो इसमें क्रीम भी थोड़ी सी डाल दें, क्रीम थी नहीं वरना मैं ज़रूर डालती, वो मैंने नहीं डाली, सिर्फ ये दो चीज़ें काफ़ी हो जाएंगी। और आलू और दही का जो एक बैटर सा था वो मैंने बीच में डाल दी, उसको हल्का हल्का सा मैं भूनती जाऊंगी भूनती जाऊंगी। और छोटा सा देखें गोल गोल सा आलू ना बीच में रह जा रह गया था, वो ब्लेंड नहीं हुआ था। बहरहाल जी चने हमारे रेडी हो चुके हैं। मिर्च मसाला अभी भी इसमें कम था, मैंने मज़ीद फिर इसमें एक क्यूब चिकन क्यूब और थोड़ा सा सॉल्ट, गरम मसाला और काली मिर्चें और ऐड की थी और मैंने अपना हिसाब किताब डन कर लिया था। मैं हमेशा ज़रूर चखती हूँ क्योंकि कोई ना कोई कसर रह जाती है तो वो बस पूरी हो जाती है। एंड में मैंने इसमें धनिया डाल दिया था, हरी मिर्चें डाल दी थी और हमारे चने हो गए जी डन। अब बारी आती है जी पूरियों की। और देखिए मैंने एक दफ़ा फिर इसमें मुक्कियाँ लगाई थी, आटा हमारा बिल्कुल रेडी था। दाल इस तरह से ही बॉईल करनी है क्योंकि हमने इसकी फिलिंग करनी है, फिर इसको बेलना भी है, तो कच्ची कच्ची दाल बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। खुश्क मैंने मैदा भी ले लिया था। अच्छा, जब पूरियाँ बन रही होती हैं ना, उसकी मैं एक दो आपको टिप्स बता दूँ। एक तो ये कि जब आप पेड़ा बनाएं तो ऑब्वियसली आप खुश्क मैदे या आटे से ही बनाएंगे, लेकिन जब आप बेल रहे हों तब आप बिल्कुल भी खुश्क आटा ना लगाएं। उससे क्या होता है कि पूरी बैठ जाती है, फूलती नहीं है। तो ये अभी मैं आपके सामने सारा कर रही हूँ। फ़िलहाल तो मैं छोटे छोटे पेड़े बना के सारे रख लूँगी, फिर बस मैं बेलती जाऊँगी और इसको तलती जाऊँगी। और देख लें कि पेड़े तो मैंने खुश्क आटे से बनाए हैं। अब जब मैं बेलने की बारी आई तो मैं नीचे से थोड़ा सा मैंने लगा लिया, ऑयल का स्प्रे कर लिया था। अब पेड़ा रखा, उसके ऊपर भी स्प्रे किया। पहले तो मैं हाथ से अच्छी तरह प्रेस करूँगी। डायरेक्ट अगर हम बेलन लगाते हैं ना, क्या होता है कि जो अंदर फीलिंग होती है दाल की, वो आलू की हो या दाल की हो, वो ना एक साइड पे होके ना पेड़ा पूरा फटना शुरू हो जाता है। इसलिए पहले हाथों से अच्छी तरह प्रेस कर लें, फिर बेलन से हल्का हल्का इसको फ्लैट करें। बहुत ज़्यादा इसको दबा दबा के नहीं करना, हल्का हल्का सा फ्लैट करें। और ऑयल जो है या घी आप यूज़ कर रहे हो तो फिर उसको ये कि बहुत गर्म होना चाहिए। वो अगर ठंडा होगा तब भी आपकी पूरी नहीं फूलेगी, मतलब अच्छा खासा गर्म हो। आप पूरियाँ तलने वालों को देखिए, उनके धुएँ उनके इतने <laughs> गर्म होते हैं ऑयल कि वो धुएँ निकल रहे होते हैं। तो खैर फुल फुल ऐसे गर्म होना चाहिए। और फिर आप हल्का हल्का सा किसी स्टील के चम्मच या उससे आप प्रेस करते जाएं, स्टील ही यूज़ कीजिएगा, उससे ज़्यादा अच्छी पूरी फूलती है। और उसको फिर आप इस तरह टर्न करें तो इतनी प्यारी, इतनी सॉफ्ट, इतनी गोल्डन गोल्डन सी हमारी पूरी रेडी हो गई थी। और यकीन करें मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये मैंने बनाई है। मेरी पहली दफ़ा इतनी अच्छी बनी है क्योंकि मैंने टेक्निक से ही मैं चली हूँ, क्योंकि हम लोग ज़्यादा पूरियाँ बनाते नहीं, इसलिए हम लोगों को ज़्यादा अच्छा तरीका आता भी नहीं है। इंडियन की पूरियाँ बहुत अच्छी होती हैं तो उनको आदत होती है क्योंकि वो रेगुलर बनाते रहते हैं तो उनकी बहुत अच्छी होती हैं। बहरहाल मैंने भी आज बनाई हैं तो माशाल्लाह से मेरी भी बड़ी ज़बरदस्त बनी है। बस जी अब मैं बेलती आऊँगी, तलती आऊँगी और पूरियाँ निकालती आऊँगी। और खाने से ज़्यादा मुझे तो बनाने की खुशी थी, क्योंकि कुकिंग एक ऐसी चीज़ है, ये पैशन से आती है, ये शौक़ से आती है। अगर ज़बरदस्ती लोग करते भी हैं, वो पैशन नहीं होता तो उसमें फिर वो मज़ा नहीं आ रहता है। कभी चीज़ अच्छी बन जाती है, कभी नहीं बनती है। जब आप मेहनत करते हैं, शौक़ से एक चीज़ बनाते हैं तो फिर चीज़ अच्छी बनती भी है। और बहुत सारी नई लड़कियां हैं जिनकी अभी शादी हुई है और चैनल भी देखती हैं, सीखती हैं वो, तो वो ये है कि फिर मेरी वीडियो ना ज़रा गौर से देखा करें, क्योंकि मैं छोटी छोटी टिप्स साथ साथ बता रही होती हूँ तो वो उनके फिर काम भी आती हैं और बहुत सारे लोगों ने सीखा भी है मुझसे। चलें जी हम खाते हैं अपनी ये दाल वाली पूरी और ये चने, और ये इतने मज़े के बने होंगे, मुझे यकीन है, मैंने अभी खाए नहीं है, मैं खा के बताती हूँ। बहुत अच्छे लग रहे हैं दाल वाली पूरी, आपने देखा कैसे फूली फूली मज़े की लग रही थी। तो बस अब भूख बहुत लग रही है, अब थोड़ा सा खाते हैं फिर मैं आपको बताती हूँ। बहुत मज़े के चने हैं, बहुत मज़े की पूरी हैं, बस अब रहा नहीं जा रहा, पहले जाके खा लेते हैं। आ जाओ, चलो अंदर जाओ। हम जा रहे हैं जी सैलून, काफ़ी दिनों से मैं गई भी नहीं थी। और आज जा रही हूँ जी मैं सैलून, और मैं महीने में एक दफ़ा तो ज़रूर ही फेशियल या स्किन पॉलिश करवाती हूँ, क्योंकि फिर स्किन ना ख़राब होनी शुरू हो जाती है, एक्नी शुरू हो जाती है और फ्रैकल शुरू हो जाते हैं। इस वजह से मैं तो लाज़मी लाज़मी करवाती हूँ। कभी हो भी जाता है कि महीना मिस भी हो जाता है, दो महीने बाद भी, लेकिन ये कि मैं करवाती ज़रूर हूँ। और ज़ाहिर आईब्रोज़ भी सेट करवाने होते हैं, थोड़ी सी अपनी केयर भी करनी चाहिए इंसान को, क्योंकि घर के काम तो कभी एक ना ख़त्म होने वाली चीज़ है, तो अपने भी केयर करनी चाहिए। आप कोई भी अपने करीबी कोई सैलून पे जाके स्किन पॉलिश की रूटीन बनाएं, एक तो आपकी स्किन चमकदार रहेगी, झुर्रियाँ नहीं आती हैं, दूसरा फ्रैकल नहीं होते हैं, स्किन ख़राब नहीं होती है, डल नहीं होती है, तो अपनी केयर तो करनी चाहिए। जो लोग नहीं जा सकते सैलून बिल्कुल ही, वो कहते हैं कि हम तो भाई जाते ही नहीं हैं, साल साल बाद जाते हैं या कोई फंक्शन हो तो फिर जाते हैं, तो फिर ये है कि वो घर में अपनी केयर कर लें, लेकिन बहरहाल स्किन की केयर बड़ी ज़रूरी चीज़ है। यहाँ पे जी मैं आई थी मार्केट, थोड़े से काम भी थे और बस सैलून भी जाना था। तो ये देखें ये सारे ये आए हुए हैं, इन्होंने क्या दुकान वालों ने क्या किया हुआ है कि एक तो दुकानें बना ली हैं, ऊपर से फिर आगे बढ़ा बढ़ा के ना वो छतरियाँ सी लगा देते हैं, फिर और ठेले वाले आ जाते हैं। यकीन करें बाइक गुजरने की जगह नहीं होती है। इतना खुला ये तो सारा एरिया मेरा देखा हुआ है कि ये यहाँ पे इतनी बड़े बड़े रोड होते थे कि कोई होता ही नहीं था, दुकानें भी इक्का दुक्का होती थी। अब तो ऐसे है कि आप गाड़ी तो दूर की बात, आप बाइक पे भी नहीं जा सकते, पैदल भी नहीं चल सकते, इतना रश होता है, क्योंकि दुकानों पे दुकानें चढ़ी हुई होती हैं और इन्होंने अपने दुकानों के आगे अपने ही ठेले भी लगा लिए होते हैं। तो ये तो गलत बात है ना, आपकी जो दुकान है आप उस हद तक रहें, आप आगे क्यों अपनी चीज़ें रखते हैं, लोगों को भी तंग करते हैं, फिर बाइक्स खड़ी हो जाती हैं। तो ये बस क्या किया जा सकता है। अब ये आ, ये लोग आए थे अभी तो ये सारे डर के साइड पे हो गए थे, लेकिन फिर ये जब जाएंगे तो फिर ये दोबारा अपनी वही ठेले वेले सजा लेंगे। ये है बहरहाल यहाँ पे जी आ, मैं ली मैंने बस एक दो चीज़ें लेनी थी वो ले ली थी और किसी को गिफ्ट करनी थी चीज़ें तो वो मैं ब्रांड रोड पर आ गई थी और बस यही आज के मेरे काम थे। और ये है जी नेक्स्ट डे और ये मैं आपसे शेयर कर रही हूँ अपनी टेबल मेरी टूट गई थी। आजकल मेरी इतनी चीज़ें टूट रही हैं ना, मुझे समझ नहीं आती कि बस हर चीज़ ही मेरी हर दूसरी चीज़ टूट रही होती है। स्पेशली जो मैंने स्टोर में चीज़ें रखी हुई हैं ना तो वो तो अक्सर ही मेरी टूट जाती हैं, इसलिए चीज़ों का ना बड़ा वैसे ध्यान रखना पड़ता है। बहरहाल ये छोटी सी टेबल आपको याद होगा कि मैंने इस घर में आने से भी पहले ले ली थी एग्ज़िबिशन से, बड़ी प्यारी मुझे ये लगती थी। इसके ऊपर ना बड़ा अच्छा सा एक ग्लास तो खैर लगा हुआ है, उसके ऊपर डिज़ाइन बड़ा प्यारा सा बना हुआ था। तो ये बिल्कुल टूट गई थी और ये मेरी बेटी से ही टूटी थी, तो बस उसको मैं हटा रही थी, फिर मैंने कहा नया शीशा इसका लगवा लूँगी। और यहाँ पे किचन के आज मुझे थोड़े से काम थे, एक तो दावत वाले बर्तन थे मुझे वो समेटने थे, तो उससे पहले जो है मैं थोड़ी सी किचन की सफाई करूँगी, किचन में थोड़ी सी जगह बनाऊँगी, क्योंकि मुझे जो अपना डिनर सेट है ना वो नीचे ही सेट करना है। तो बस उन्हीं कामों में लगी हुई थी। अच्छा, काम करते करते ना मैं ज़रा आपको एक बड़े पते की मज़ेदार बात बताती चलूँ और जो आपके बड़े काम आएगी। हुआ यूँ कि हमारे वॉशिंग एरिया में ना एक चूहा आया हुआ था। उस चूहे ने हमारी एक तो सारी वॉशिंग मशीन को बिल्कुल ही तारें शारें टुक टुक के उनको बिल्कुल ही मशीन हमारी बंद हो चुकी है, ख़राब हो चुकी है। बाकी भी साबुन खा जाता था, हर चीज़ वो खा जाता था ना, उससे हम बड़े तंग थे। फिर हुआ यूँ कि वो अचानक ना मर गया। अच्छा, मैंने उसको मैंने ही देखा था, मर गया। मैंने कहा पता नहीं क्यों मरा है। अच्छा, अगले दिन ना फिर वो वही आवाज़ें और चूहे की, मैंने कहा ये तो दूसरा चूहा भी है। अच्छा, वो पता चला कि आज जो है ना वो दूसरा चूहा भी मर गया है। और अभी ये जो आप रुमाल और डस्टर देख रहे हैं ना, ये मैं क्या करती हूँ, सर्फ और थोड़ा सा ब्लीचिंग लिक्विड डाल के ना इनको फिर धोती हूँ। ये बहुत अच्छे से बिल्कुल निखर जाते हैं, साफ़ हो जाते हैं, इनकी चिकनाई भी ख़त्म हो जाती है। तो जब वो साफ़ साफ़ झाग जब रह जाए तो फिर मैं उसको छोड़ देती हूँ, ताकि अगर डस्टर अभी के यूज़ हो रहे हैं तो दोबारा से उसमें धुल जाएँ। हो होता यूँ था कि वो चूहे जो हैं वो ब्लीचिंग और सर्फ वाला पानी पी जाते थे, तो जब वो पानी पीते थे तो वो उनको कहाँ उनको हज़म होना है, उनका पेट वेट भी ख़राब हो जाता होगा बेचारों का। तो वो पहला भी उसी तरह मरा, वो पानी पी के दूसरा भी उसी तरह मरा। तो मैंने कहा ये एक टिप भी है कि अगर आप अपने घर में, आपके घर चूहे हैं तो वो पानी घोल के ब्लीचिंग और सर्फ़ वाला वो आप डब्बे में डाल के रख लें, वो चूहे पिएँगे और एक आध दिन के अंदर अंदर ही वो मर जाएँगे। तो कितने मज़े की चीज़ है ना, हुई एक्सीडेंटली है लेकिन हो गई है बहरहाल, हमारी तो जान छुट गई। इतना नुकसान उन्होंने कर रखा था ना हमारा। और मुझे डर ये था कि मेरे तो ऊपर इतने कपड़े ब्रांड के मेरे पड़े होते हैं, कहीं कमरे में अगर घुस गया ना तो वो सारे कपड़े ख़राब हो जाएंगे। बहरहाल शुक्र है खुदा खुदा करके जान छुटी। अच्छा जी, यहाँ पे आज मैं कर रही हूँ अपनी कैबिनेट की सेटिंग और इसमें जो डब्बे आम यूज़ के होते हैं, जो हम फ्रिज में खाना डाल के रखते हैं या किसी को देने के लिए डब्बे यूज़ होते हैं, तो वो सारे आज मैं सेटिंग करूँगी, क्योंकि उनकी लिड्स कहीं थी और वो डब्बे कहीं थे और आबड़ खाबड़ मची हुई थी और जगह नहीं थी बस। तो बस इसकी सारी मैं सेटिंग कर लूँगी और ऊपर वाली जो दो मेरी कैबिनेट्स हैं उनकी भी मैं सेटिंग कर लूँगी, क्योंकि मुझे थोड़ी सी स्पेस चाहिए। मेरा जो डिनर सेट है जिसका एक बाउल भी टूट गया है उसको मैंने करना है अपने क्रॉकरी यूनिट में सेट, और बाकी जो वो वाली उसमें जो चीज़ें रखी हुई हैं कोई बाउल वगैरह वो मैं अपने इधर सेट कर लूँगी। और देखें सारी कैबिनेट जो है मेरी बहुत अच्छी सी सेट हो गई। अब ऊपर वाली कैबिनेट की बारी है तो बस ये भी मैं सेट कर लूँगी। वैसे भी मेरा किचन जो है ना सफाई मांग रहा था, तो वो मैंने कहा चलो इस बहाने सफाई भी हो जाएगी और घर की सेटिंग भी हो जाती है और दिल को भी तसल्ली होती है कि चलें आज आपने कोई प्रोडक्टिव काम किया है। तो बस जी पहले तो इसको अच्छी तरह से साफ़ करूँगी और फिर इसकी मैं सारी बर्तन वगैरह, ये क्योंकि जो ऊपर वाली कैबिनेट्स हैं ना इसमें कप, ग्लास और इस तरह की चीज़ें रखी होती हैं, तो इसकी मैं सारी अच्छी से सेटिंग कर लूँगी। और इसमें मैंने अपना वो सारा डिनर सेट रखना है। डिनर सेट होता ही कितना है, दो शेल्फ्स में, दो शेल्फ्स में आराम से सेट हो जाता है। और ये जो ओवल शेप की प्लेट्स हैं मुझे इतनी प्यारी लगी ना, ये उस दिन मेट्रो पे मिल रही थी तो मैंने ये ले ली। ये बारह सौ रुपये की एक है और मुझे इतनी क्यूट लगी है ना। मैंने कहा वैसे फ्रूट्स के लिए या कुछ भी सर्विंग के लिए तो नहीं है, खाने के लिए, क्योंकि काफ़ी छोटी है, तो बस किसी न किसी तरह ये मैं का, काम में ले आऊँगी, लेकिन ये बड़ी क्यूट थी। तो ये देखें जी सारा मेरा डिनर सेट मैंने इस तरह करके सेट कर लिया था और बड़ा अच्छा सेट हो गया था।
और मैं सोची थी कि मैंने आम आम बर्तन तो वैसे रखे हुए हैं इसमें, और जो मेरा इतना अच्छा सेट है वो मैंने ऊपर स्टोर में फेंका हुआ है जो टूट फूट रहा है। यहाँ पे सारे चम्मच वगैरह भी सेट हो गए और आज जाके मेरा घर जो है दावत वाली जो चीज़ें हैं ना, आज मैंने जाके सारी की सारी समेट ली हैं। ये जी दो जोड़े हैं हमारे जो कि हमारी बिल्कुल अभी के अभी नई कलेक्शन कल ही लॉन्च हुए हैं और बहुत खूबसूरत हैं। ढोलकी, माइयों, मेहंदी जिस पे आप पहनना चाहें। मैं सारा अभी ये सारा खोल के दिखाती हूँ और सारी डिटेल अभी आपको बताती हूँ। ये देखें जी, मैं आपको डिटेल दिखा दूँ। ये आ, सारी हैम की जगह है और ये सारी लेस है कुंदन की। ये हैंगिंग टेसल्स आ रहे हैं, बहुत ही प्यारे से ए लाइन शर्ट है और येलो लेमन कलर है इसका और ये इसके साथ प्लाजो है और कपड़ा देखें हमारा बहुत ही खूबसूरत रॉ सिल्क में है, बड़ा ही कंफर्टेबल खूबसूरत जोड़ा है। और ये दुपट्टा है, सारे ये देखें गोटे के बटन लगे हुए हैं, गोटे की लेस लगी हुई है और ये बड़े बड़े टैसल्स हैं जो कि दुपट्टे पे हैंग हो रहे हैं चारों कोनों पे। और गला देखें बहुत ही खूबसूरत है, ये देखें ये देखें गला इंतहाई खूबसूरत है। इस पे नक्शी दबका गोटा उसका सारा काम ये भरा हुआ है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ मीडियम साइज़, ठीक है। बाजू आप देखें इस पे भी कुंदन की लेस लगी हुई है और इसका काम बहुत प्यारा है। ये देखें इसका काम बहुत खूबसूरत, ये पूरी लुक है जोड़े की, बहुत खूबसूरत काम हुआ है। बैक इसकी प्लेन है, ठीक है, बैक पे कुछ नहीं है, लेकिन कपड़े की क्वालिटी बहुत अच्छी है, बहुत ही ज़बरदस्त है। दूसरा जोड़ा मैं दिखाती हूँ। और ये है जी हमारा दूसरा जोड़ा, इसके साथ ये ऑरेंज पीच कलर का है, बहुत प्यारा कलर है इसका। और इसके ये बड़े बड़े पांचों वाली शलवार है, ठीक है, ये भी रॉ सिल्क में है, बहुत प्यारा है, कुंदन की लेस लगी हुई है। और ये गला देखें बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और ये जो बड़े बड़े टेसल्स हैं ना, ये कमर वाली साइड पे, बैक साइड पे आएंगे, ठीक है। और ये थ्री शेड में ओम्ब्रे स्टाइल में दुपट्टा है, इसके तीन कलर आ रहे हैं, मैरून है, फिर थोड़ा सा लाइट है और फिर पीच कलर है। अच्छा, शर्ट जो है वो हमारी शॉर्ट है क्योंकि शलवार काफ़ी खुली और पटियाला स्टाइल है, बहुत खूबसूरत हमारी शलवार है। और ये देखें गला इसका, ये भी सेम वैसे ही पैटर्न है गले का।
ये देखें, बहुत ही खूबसूरत अड्डे का काम हुआ हुआ है। अच्छा, इसकी जो प्राइसेस हैं ये बिल्कुल हमारा न्यू अराइवल है, कल ही लॉन्च हुआ है, ठीक है। इस पे हैवी अड्डे का काम हुआ हुआ है, शायद उस तरह से आपको नज़र ना आया हो, लेकिन ये रियल में इतने खूबसूरत हैं। ढोलकी, माइयों और मेहंदी के लिए ये बिल्कुल परफेक्ट हैं। प्राइस भी इनकी कुछ ज़्यादा नहीं है, बारह हज़ार आठ सौ पचास स्टिच में आपको मिलेगा, बिल्कुल रेडी, सारे टेसल्स वगैरह सब लगे होंगे। और अगर आप अनस्टिच भी लेना चाहते हैं तो वो भी मिल जाएगा नौ हज़ार नौ सौ नब्बे में। उसके साथ ही आपको सारे टेसल्स, ये वाले टेसल्स और लेसेस वगैरह सब कुछ आपको मिलेगा। दुपट्टे भी बिल्कुल रेडी मिलेंगे आपको अनस्टिच में, ठीक है। तो आप ऑर्डर कराना चाहें तो नंबर मैं डाल दूंगी। बाकी मैं आपको बता दूं कि ये जो कपड़े हैं हमारे, ये हमारे अपने डिज़ाइनर जो हैं वो डिज़ाइन करते हैं। मतलब हम लोग रीसेल नहीं करते, ना ही हम किसी और ब्रांड के सेल करते हैं, ना ही कोई नकल, ना ही कोई कॉपी, कुछ भी ऐसा नहीं है। हमारे अपने डिज़ाइन हैं, हमारे अपने डिज़ाइनर हैं जो कि इन चीज़ों को डिज़ाइन करते हैं। और आपको पता है ये चीज़ सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है। तो होते हैं ना कुछ लोग मतलब दूसरे ब्रांड के सेल करते हैं, रीसेल करते हैं, हम उस तरह नहीं करें। हमारे अपने ओन डिज़ाइन है, हम इनको प्रॉपर स्केच कराते हैं, डिज़ाइन कराते हैं, फिर ये बनते हैं, ठीक है। और कपड़ा इसका बहुत सॉफ्ट है, रॉ सिल्क में है और बहुत खूबसूरत ये कपड़े। मुझे तो पर्सनली मैंने पहने भी हैं, बहुत प्यारे लगे। शायद मैं अभी आपको पहन कर भी दिखा दूं तो उससे आपको अच्छा आइडिया हो जाएगा। तो आप ऑर्डर कराना चाहें तो नंबर मैं डाल रही हूँ। स्टिच आपको मिलेगा बारह हज़ार आठ सौ पचास और अनस्टिच मिलेगा नौ हज़ार नौ सौ नब्बे में, ठीक है जी। तो बस जल्दी जल्दी से ऑर्डर करें, बहुत ही थोड़ा सा स्टॉक है हमारे पास। अल्लाह हाफिज़ जी।
ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੱਕ ਲੈ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਹੱਸ ਕੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਹੱਸ ਕੇ, ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਦੱਸ।
ਨੀ ਤੂੰ ਲੱਗਦੀ ਪੰਜਾਬਣ, ਲੱਗਦੀ ਪਟੋਲਾ, ਲੱਗੇ ਨੀ ਤੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਨੀ। ਉਹ ਨੀ ਤੂੰ ਲੱਗਦੀ ਪੰਜਾਬਣ, ਲੱਗਦੀ ਪਟੋਲਾ, ਲੱਗੇ ਨੀ ਤੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਨੀ।